Hello everyone, welcome to review. मैं हूं आप लोगों का दोस्त प्रणब। तो भाई यहाँ पे सबसे पहले जो इस प्रोसेसर के साथ एक स्मार्टफोन आने वाला है, उस प्रोसेसर अर्थात कौन सा वाला प्रोसेसर, तो प्रोसेसर है यहाँ पे क्वालकॉम Snapdragon 8 जनरेशन 4, मतलब 8 जनरेशन 4 नहीं, 8 एलीट। 8 एलीट के साथ सबसे पहले वर्ल्ड वाइड या फिर इंडिया में कह लो कि कौन सा वाला स्मार्टफोन सबसे पहले आएगा और उस स्मार्टफोन में क्या खास रहेगा। तो खास तो ऑब्वियसली 8 एलीट रहेगा एंड uh, वो फ़ोन रहेगा realme gt 7 pro, जो मतलब ब्रूटली पावरफुल स्मार्टफोन होने वाला है और जिसे हम लोग एक बीस्ट बोल सकते हैं, जो मतलब काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत, उसके साथ ज़्यादा पावरफुल भी होने वाला है। और फीचर्स, एआई ये सब तो ऑब्वियसली रहेगा वहाँ पे, क्योंकि ये 8 एलीट के साथ रहेगा। तो यहाँ पे शुरू करते हैं सबसे पहले इसका बिल्ड के बारे में बात करके। देखो गाइस, यहाँ पे बैक में आपको आ, मतलब ग्लास बैक देखने को मिलेगा, एल्यूमिनियम फ्रेम देखने को मिलेगा, फ्रंट में आपको माइक्रो कर्वेचर डिजाइन देखने को मिलेगा। कर्व मतलब ऐसा ऐसा वाला कर्व नहीं है, कर्व मतलब चारों एंगल से मतलब क्वाड कर्व देखने को मिलेगा, उस तरह का कुछ डिजाइन देखने को मिलेगा, जो वाकई में मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा सही है, क्योंकि साइड से कर्व एक होता है और चारों तरफ से कर्व ऐसे लाइक थ्री डी टाइप का निकल के आता है, तो वो सही बात है। अभी बिल्ड वाइज ये काफ़ी अच्छा नहीं है, क्योंकि गिरेगा तो फूटेगा, क्योंकि वो डिज़ाइन से बाहर, मेन बॉडी से बाहर निकल के आता है। एंड यहाँ पे इस बार एक और फैंटेस्टिक चीज़ रियलमी के मतलब फ़ोन के साथ होने वाला है। रियलमी में सबसे पहले शायद किसी भी स्मार्टफोन के साथ आपको I P sixty nine देखने को मिलेगा, which is little bit impressive मेरे भाई। एंड यहाँ पे अगर बोले तो मतलब ये जो फ़ोन है, इस फ़ोन का जो डिज़ाइन है आप लोग डिस्प्ले में देख सकते हो, चटकीला ऑरेंज टाइप का कलर कुछ है जो डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगा, जिसमें कुछ वेब वेब डिज़ाइन बनाया हुआ है। स्क्वायर टाइप का कैमरा शेप बैक में है, जहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा का मतलब सेटअप देखने को मिल जाएगा, जो एक स्क्वायर सा कैमरा आइलैंड देखने को मिलेगा। तो डिज़ाइन वाइज ये स्मार्टफोन काफ़ी सुंदर होने वाला है। बात करते हैं डिस्प्ले का, तो यहाँ पे आपको 6.78 इंच का जो है एक डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो ऑब्वियसली सैमसंग का नहीं है, कोई ई सीरीज का एमोलेड नहीं है। यहाँ पे बी ओ ई जो है चाइनीज जो आ, मतलब आपका डिस्प्ले मेकिंग ब्रांड है, वही बी ओ ई का ब्रांड यूज़ किया जाएगा। डॉल्बी विजन सपोर्ट करेगा, एच डी आर टेन का सपोर्ट रहेगा, यहाँ पे 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहेगा। यहाँ पे सब कुछ मिला कि ये जो डिस्प्ले रहने वाला है 6.78 इंच, अर्थात ये एक अच्छा खासा काफ़ी बड़ा साइज का डिस्प्ले होने वाला है। ये 78 इंच का वन मतलब 6.78 इंच का डिस्प्ले है, तो आप समझ ही सकते हो ये डिवाइस जो है काफ़ी बड़ा होगा। उस हिसाब से भाई हाथ में कंफर्टेबल तो नहीं रहेगा, पर गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए, बाकी जितने भी प्रोडक्टिविटी का काम करते हो आप लोग, उन सारे कामों के लिए बहुत ही ज़्यादा सही रहेगा। बात करते हैं अभी इसके प्रोसेसर के बारे में। गाइस मतलब आप बिलीव नहीं करोगे, 3 मिलियन के ऊपर जाके इसका एंटुतु स्कोर जाता है, जो है 8 एलीट इसका जो पावर दे रहा है इसे। L P D D R five X का RAM, U F S four point O का स्टोरेज टाइप, ऊपर से ये प्रोसेसर, तो मतलब इसका परफॉर्मेंस कहाँ तक जाएगा आप समझ जाओ। मतलब आज के डेट में ना इतना पावरफुल गेम नहीं बना है जो इस प्रोसेसर के प्रॉपर जो मतलब कैपेसिटी है उसे यूज़ कर पाए।
ठीक है, तो यहाँ पे आते हैं अब कैमरे के बारे में। तो गाइस देखो कैमरा यहाँ पे काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है। तो देखो दोस्तों कैमरा यहाँ पे जो है मेरे हिसाब से 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर रहेगा जो ऑब्वियसली सोनी IMX का रहेगा। एंड यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का जो है आपका टेलीफोटो रहेगा एंड एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड रहेगा। तो 50 मेगापिक्सल का जो टेलीफोटो रहेगा वहाँ पे आपको मतलब क्या है थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम देखने को मिलेगा, ओ I S देखने को मिलेगा, अर्थात ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिलेगा एंड मेन सेंसर के साथ भी ओ I S देखने को मिलेगा। और जो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है वहाँ पे 112 डिग्री का आपको मतलब जो है वाइड एंगल देखने को मिल जाएगा। फ्रंट में कहा जा रहा है, काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं 32 मेगापिक्सल का सेल्फी देखने को मिलेगा। अकॉर्डिंग में मी 16 मेगापिक्सल रियलमी कंटिन्यू करता हुआ आ रहा है। अभी देखते हैं, ये फिंगर क्रॉस वाला बात है भाई, कुछ भी हो सकता है। तो कैमरा वाइज हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे आप फ्रंट में एंड बैक में काफ़ी बढ़िया तरीके से कैमरा मतलब वीडियोग्राफी कर पाओगे। और एट एलीट जो है ये वीडियोग्राफी के लिए मतलब आ, अगर सही तरीके से ऑप्टिमाइज होता है तो उस डिवाइस के लिए भाई पैराडाइज बन सकता है वीडियोग्राफी का। तो दोस्तों देखो यहाँ पे अगर बाकी चीज़ों का बात करें ना तो यहाँ पे डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाएगा, ट्यून बाई मतलब जो हाई रिस है उसका ट्यून ट्यून देखने को मिलेगा, यहाँ पे ट्यूनिंग देखने को मिलेगा। ऊपर से यहाँ पे ब्लूटूथ 5.4 देखने को मिलेगा लेटेस्ट वर्जन। आप यहाँ पे अगर बैटरी का बात करते हो तो बैटरी देखो गाइस यहाँ पे आपको 6500 एम एच अर्थात साढ़े छः हज़ार एम एच का बैटरी, एक बार मैं फिर से कंफर्म कर लेता हूँ, हाँ गाइस साढ़े छः हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिल जाएगा विथ 120 वाट का जो फास्ट चार्जर। चार्जर आपको बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। ये कोई डायरेक्ट किया हुआ सैमसंग का एप्पल का पिक्सल का बॉक्स नहीं होने वाला, ये खाता पीता घर का मतलब बॉक्स होने वाला है जहाँ पे आपको केबल मिलेगा, चार्जर मिलेगा, बाकायदा 120 वाट का चार्जर देखने को मिल जाएगा। तो साढ़े छः हज़ार एम एच का बैटरी, इतना पावरफुल डिवाइस मतलब प्रोसेसर, ऊपर से आपका यहाँ पे जो है एमोलेड डिस्प्ले, तो सब कुछ कुल मिला के हम लोग बोल सकते हैं ये गेमर्स के लिए ना एक अनबीटेबल, जो अभी के टाइम पे जब ये डिवाइस लॉन्च होगा तब के टाइम पे ये जो है एक अनबीटेबल गेमिंग मशीन बन सकता है। हालांकि आज के लिए वीडियो यही तक। आपको अगर इस डिवाइस के बारे में कुछ भी टिप्पणियां करना है आप कमेंट में कर सकते हो। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा दो और इस वीडियो को अपने गेमर्स दोस्तों को शेयर कर दो। धन्यवाद।